गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स हम आपका चैप्टर पढ़ रहे थे chapter first the earth in a solar system ये फोर्थ पार्ट है। इससे पहले वाले पार्ट्स में हमने सोलर सिस्टम का इंट्रोडक्शन पढ़ लिया था सेलेस्टियल बॉडीज़ क्या होती है पढ़ लिया था कॉन्सिलेशंस क्या होते हैं, वो भी हमने पहले वाले सेशंस में पढ़ लिया था। ये वाले सेशन में हम द सोलर सिस्टम के बारे में पढ़ने वाले हैं। हमारा जो सोलर सिस्टम है वो क्या होता है आ, कैसे बनता है, क्या चीज़ें होती हैं उसमें, ये सब हम इस सेशन में पढ़ने वाले हैं। हम पिछले वाले सेशन में हमने डिस्कस कर लिया था कि प्लैनेट्स क्या होते हैं, ठीक है? एक बार और बता देती हूँ, प्लैनेट्स जो होते हैं वो ऐसे सेलेस्टियल बॉडीज़ में ऐसे प्लैनेट्स वो उन्हें बोलते हैं जिनके पास अपनी खुद की हीट एंड लाइट का सोर्स नहीं होता है। वो किस पर डिपेंडेंट होते हैं? सन के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं हीट और लाइट के लिए, ठीक है। बाकी जो स्टार्स होते हैं उनके उनके अंदर बहुत सारी गैसेस होती है जिसकी वजह से उनके पास उनकी खुद की हीट और लाइट होती है। जैसे सन के पास उसकी खुद की हीट एंड लाइट है। बहुत सारे जो स्टार्स हैं उनके खुद के पास अपनी हीट और लाइट होती है। लेकिन जो प्लैनेट्स होते हैं जैसे अर्थ हो गया, ठीक है, मर्क्यूरी हो गया, वीनस हो गया, ये जितने भी प्लैनेट्स होते हैं इनके पास अपनी खुद की हीट एंड लाइट का सोर्स नहीं होता। ये किस पर डिपेंडेंट होते हैं? सन पर डिपेंडेंट होते हैं गर्मी के लिए, हीट के लिए और लाइट के लिए, ठीक है। इसी वजह से इन्हें प्लैनेट्स नाम दिया गया। प्लैनेट्स नाम क्यों दिया गया? क्योंकि ये ग्रीक टर्म से आ, का मतलब होता है, प्लैन प्लैनेट का मतलब होता है कि वंडर, वंडरर्स, वंडर्स मतलब जो इधर से घूमते रहते हैं, ठीक है, क्योंकि ये सन के आसपास घूमते रहते हैं ना, इसलिए इनका नाम प्लैनेट्स रख दिया गया। The solar system, the sun, eight planets, satellites and some other celestial bodies known as asteroids and meteoroids. From the solar system, we often call it a solar family with the sun at, as its head. तो सोलर सिस्टम में क्या होता है? सोलर सिस्टम में एक सन होता है। तो जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वो एक सोलर सिस्टम है, ठीक है। सोलर सिस्टम में क्या-क्या होता है? एक सन होता है, सन आप देख सकते हैं। एट प्लैनेट्स जो होते हैं, ठीक है, एट प्लैनेट्स मतलब Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, ठीक है। तो ये जो एट प्लैनेट्स है वो एट प्लैनेट्स होते हैं। सैटेलाइट्स होती हैं। सैटेलाइट्स क्या होती है? मैंने आपको पहले वाले सेशन में भी बताया था सैटेलाइट्स क्या होती है। एक बार हम एक बार और देखेंगे सैटेलाइट्स क्या होती है। और सम अदर सेलेस्टियल बॉडीज़, और कुछ other celestial body, celestial body मतलब वंडर्स ऑफ यूनिवर्स, मतलब यूनिवर्स में जितने वंडर्स होते हैं जैसे हमारे स्पेस में जितने भी यूनिवर वंडर्स हैं, जैसे पृथ्वी वगैरह, ये सब सेलेस्टियल बॉडीज़ कहलाती हैं, ठीक है? तो सेलेस्टियल बॉडी और कौन कौन से, जैसे एस्ट्रॉइड होते हैं, जो आपको बेल्ट दिखेगा एक एस्ट्रॉइड जैसा, ठीक है? और ये मेट्रॉइड्स, इसके पीछे मेट्रॉइड्स आपको दिखेंगे। तो ये सब मिलाकर क्या बनता है, एक सोलर सिस्टम बनता है। और इसका हेड कौन होता है, हमारी हमारी फैमिली में भी कोई एक बड़ा सदस्य होता है, ठीक है, जो head head of the family होता है। वैसे ही ये इस पूरी जो फैमिली है, सोलर फैमिली, इनका हेड कौन है, सन है, ठीक है। Sun is the head of the family. तो जो सोलर सिस्टम है उसको हम क्या बोल सकते हैं, सोलर। सोलर वर्ड कहाँ से आया है? सोलर वर्ड आया है, एक ग्रीक वर्ड है सोल, जिसका मतलब होता है जो सन गॉड होते हैं, ठीक है, उनका नाम था सोल, तो इसीलिए इस सिस्टम का नाम पूरा सोलर सिस्टम रख दिया गया। तो क्या है solar system? The sun and its family is known as solar system. Sun और उसकी जो इतनी बड़ी फैमिली है, जिसमें जो मेंबर्स है, फैमिली के मेंबर्स हैं, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, ये सब उसकी फैमिली के मेंबर्स हैं। तो इस पूरे फैमिली को क्या बोलते हैं? सोलर सिस्टम बोलते हैं। अब हमने देखा था कि काय से मिला के सोलर सिस्टम बनता है। सबसे पहले सन, तो सन हमें पता है क्या होता है। एट प्लैनेट्स जो होते हैं, Mercury, Venus, Mars, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, ये सारे इतने प्लैनेट्स हैं, ठीक है। प्लैनेट्स के बारे में हम और डिटेल में पढ़ेंगे आगे वाले सेशंस में। तो इतने एट प्लैनेट्स होते हैं, इनको मिला के सैटेलाइट्स, सैटेलाइट्स क्या होती हैं? सैटेलाइट्स जैसे सन जो है वो भी एक, सॉरी, जो मून जो है वो भी क्या है, एक सैटेलाइट है, ठीक है। मून जो होता है वो पृथ्वी के आसपास क्या करता है, घूमता रहता है, ठीक है। पृथ्वी जो है वो सन के आसपास घूमती है और पृथ्वी के आसपास कौन घूमता है, मून घूमता है। तो मून क्या हुआ, अर्थ का सैटेलाइट हो गया, ठीक है। तो सैटेलाइट का मतलब क्या होता है, जो भी प्लैनेट्स के आसपास जो भी घूमती रहती है आ, उसे सैटेलाइट्स बोलते हैं। जिस जितने प्लैनेट्स के आसपास मून, मून घूमते रहते हैं उन्हें सैटेलाइट्स बोलते हैं। तो हम ये देखेंगे जितने भी ये प्लैनेट्स होते हैं इन सब के आसपास सैटेलाइट्स, इन सबकी अपनी अपनी सैटेलाइट्स होती है जो उनके आसपास घूमती रहती है, ठीक है। अभी हम देख सकते हैं कि यहाँ पर सिर्फ अर्थ के आसपास मून घूम रहा है, बाकी जितने भी प्लैनेट्स होते हैं उनकी भी सैटेलाइट्स होती हैं, वो भी उनके आसपास घूमती रहती हैं, ठीक है। सैटेलाइट्स का मतलब आपको समझ में आ गया होगा। तो सोलर सिस्टम में सन होता है, प्लैनेट्स होते हैं, सैटेलाइट्स होती हैं। इसके साथ साथ जो अदर सेलेस्टियल बॉडी होती है जो इसका नाम है एस्ट्रॉइड्स और मेटेरॉइड्स, ये भी इसका पार्ट होते हैं। अब आप कंफ्यूज होंगे एस्ट्रॉइड्स क्या होते हैं। एस्ट्रॉइड्स कुछ नहीं होता है, ये आपको ये जो मास के बाद में आपको एक पत्थर जैसा लकीरें आपको दिख रही होगी, तो ये एक तरीके से बहुत सारे पत्थर ही होते हैं, ठीक है। ये पत्थर जो होते हैं वो आसपास ऐसे छोटे छोटे टुकड़े होते हैं पत्थर के जो बनते रहते हैं, टूटते रहते हैं, तो ये पत्थर इसके आसपास रखकर लगाते रहते हैं, तो इसको एस्ट्रॉइड्स बोलते हैं, ठीक है। आगे वाले सेशंस में हम एस्ट्रॉइड्स के बारे में भी अच्छे से पढ़ेंगे।
अभी हम प्लैनेट्स के बारे में देख लेते हैं। हमने फर्स्ट वाले जो सेशन पढ़ा था उसमें भी हमने प्लैनेट्स के बारे में थोड़ा बहुत देखा था। इस सेशन में एक बार और रिपीट कर लेते हैं। सबसे पहली चीज़ जो इनर प्लैनेट्स होते हैं, इनर प्लैनेट्स कौन से होते हैं? जो सन के बहुत पास है, जैसे जो मर्क्यूरी, वीनस, अर्थ और मार्स, ठीक है। ये तीन जो प्लैनेट, ये चार जो प्लैनेट्स हैं वो इनको क्या बोलते हैं? इनर प्लैनेट्स भी बोलते हैं। इसके बाद के जो प्लैनेट्स हैं, जो एस्ट्रॉइड बेल्ट के बाद जो प्लैनेट्स आपको दिख रहे होंगे, जुपिटर, सैटर्न, यूट्रस और नेपच्यून, यूरेनस एंड नेपच्यून, ये जो चार प्लैनेट्स हैं, ठीक है, इन्हें हम आउटर प्लैनेट्स बोलते हैं, बाहर के प्लैनेट्स बोलते हैं, ठीक है, आउटर प्लैनेट्स। तो अब क्या इन दोनों में, इन सब में डिफरेंस होता है? क्या डिफरेंस होता है कि ये जो शुरू के जो चार प्लैनेट्स होते हैं, इनर प्लैनेट्स जिनको हम कहते हैं, वो क्या होते हैं? वेरी क्लोज टू सन, ये सन के बहुत पास में होते हैं, ठीक है। आपको दे, आप देख ही सकते हैं सन के कितने पास में है ये। इसके साथ साथ they are made up of rocks, और वो काय से बने होते हैं? पत्थरों से बने होते हैं। काय से बने होते हैं? रॉक्स जो होती हैं, मोटी मोटी रॉक्स होते हैं, उनसे बने होते हैं। इसलिए हम इस पर आराम से चल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम जा सकते हैं, ये प्लैनेट्स पे हम मार्स पर हम पहुँच सकते हैं, यहाँ पर हम चल भी सकते हैं। ये रॉक्स या फिर किसी भी मेटल से बनकर बने होते हैं। इसके बाद के जो प्लैनेट्स होते हैं, ठीक है, Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune, ठीक है, ये जो आउटर प्लैनेट्स जिन्हें हम कहते हैं, ये प्लैनेट्स जो होते हैं ये बहुत दूर होते हैं, very very far from the sun and huge plants made up of gases and liquids, ठीक है, ये बहुत दूर होते हैं। आप देख सकते हैं सन से कितने दूर हैं ये सब, ठीक है। इसी वजह से यहाँ पर ठंड बहुत ज़्यादा पड़ती है, क्योंकि ये सन से इतने दूर होते हैं तो इसी वजह से सन की गर्मी यहाँ इनके इनके तक नहीं पहुँच पाती, इसी वजह से यहाँ पर ठंड बहुत ज़्यादा पड़ती है। इन चारों प्लैनेट्स में बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है। इसके साथ साथ ये बहुत दूर होते हैं सन से और काय से बने होते हैं? They are made up of gases and liquid. ये गैस से बने होते हैं, गैस और लिक्विड्स जो होते हैं उससे मिलाकर बने होते हैं। ये किसी भी, ये सॉलिड नहीं होते, ठीक है, ये गैसेस और लिक्विड से ये प्लैनेट्स बने होते हैं। तो हमने ये प्लैनेट्स के बारे में भी देख लिया। एक बार सन के देखे थे, सन कैसे बनता है? सन बहुत सारी गैसेस से मिला के बनता है। सन भी है क्या है? एक स्टार है। हम कितनी बार पढ़ चुके हैं इस लेसन में। सन भी क्या है? एक स्टार ही है जो कि हाइड्रोजन और हीलियम गैस है उससे मिलकर बना होता है। आपकी बुक में नहीं दिया है, लेकिन जनरल नॉलेज के लिए याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है कि सन कौन सी गैसेस से बना होता है? हाइड्रोजन एंड हीलियम, ठीक है, ये दो गैसेस से सन बना होता है। और याद रखने वाली चीज़ क्या है, आप सभी को याद होना चाहिए कि एट प्लैनेट्स होते हैं। उन एट प्लैनेट्स के नाम आपको याद होने चाहिए Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune. ये पूरे आपको एट प्लैनेट्स के नाम आपको अच्छे से याद होने चाहिए, पता होना चाहिए कौन से सॉलिड वाले इनर प्लैनेट्स जो होते हैं, जो चार प्लैनेट्स हैं मर्क्यूरी, वीनस, अर्थ, मार्स, ये जो इनर वाले जो प्लैनेट्स हैं ये कौन से प्लैनेट्स होते हैं, ये सॉलिड होते हैं, ठीक है। ये कैसे रॉक्स और मेटल से मिलकर बने होते हैं। इसके बाद वाले चार जो हैं वो क्या होते हैं, वो लिक्विड स्टेट में होते हैं, वो गैस से बने होते हैं और यहाँ पर ठंड बहुत ज़्यादा पड़ती है। ये चीज़ें आपको लर्न होनी चाहिए। सन जो है वो सन भी एक स्टार होता है। पृथ्वी जो मून होता है, मून क्या होता है आपको दिख रहा होगा, ये अर्थ के पास एक छोटा सा मून, मून क्या होता है, ये अर्थ के चक्कर काटता रहता है, ठीक है, अर्थ के आसपास घूमता रहता है। ये भी आपको याद रखने वाली चीज़ है। मून जो है वो एक सैटेलाइट होती है। सैटेलाइट मतलब जो भी आसपास घूमती है, प्लैनेट्स के आसपास जो चीज़ घूमती है उसे हम सैटेलाइट्स बोलते हैं, ठीक है। तो अर्थ के आसपास कौन घूमता है, मून घूमता है। तो मून क्या हुआ, अर्थ की सैटेलाइट हुई। आई होप आपको ये सेशन समझ में आया। अगले सेशन में हम ये जो सन, प्लैनेट्स और अर्थ, मून, इन सब के बारे में और डिटेल में पढ़ेंगे। तब तक के लिए thank you and have a nice day.